उद्वृतः स्तनभार एष तरले नेत्रे चले भ्रूलते। रागाधिष्ठितम ओष्ठपल्लव मिदं कुर्वन्तु नाम व्यथाम। सौभाग्याक्षर पंक्तिरेव लिखिता पुष्पायुधेन स्वयं। मध्यस्थापि करोति तापम अधिकम रोमावली केन सा। अर्थात हे कामिनी, तुम्हारे गोल गोल उठे हुए भारी वक्ष, चंचल नेत्र, चपल भौहें, लता और रागपूर्ण नवीन पत्तों के सदृश सुर्ख होंठ, अगर रसियों के शरीर में वेदना करें तो कर सकते हैं, पर यह समझ में नहीं आता कि कामदेव के निज हाथों से लिखी सौभाग्य की पंक्ति सी रोमावली मध्यस्थ होने पर भी क्यों चित्त को संतप्त करती है। रोमावली रोम की पंक्तियों को कहते हैं। अर्थात स्त्री के छाती से लेकर नाभि प्रदेश तक जो एक बालों की, रोमों की जो महीन रेखा होती है, यहाँ उस रेखा की बात हो रही है। यह रोमावली स्त्री और पुरुष दोनों में होती है। पुरुषों में यह अत्यधिक घनी होती है, परंतु स्त्रियों में यह बहुत ही महीन होती है। तो इसकी व्याख्या इस तरह से है। हे सुंदरी, तुम्हारे उभरे हुए उन्नत उरोज, चंचल नेत्र, घायल कर देने वाली तुम्हारी चंचल भौहें, नए कपोलों की रक्तिमता लिए तुम्हारे होंठ, ये सब कामांधों को तो पीड़ित करते हैं, परंतु कामदेव द्वारा तुम्हारे कटी प्रदेश में लिखी हुई यह सौभाग्य सूचक अक्षरमाला अर्थात आमंत्रण सा देती हुई कटी प्रदेश पर पड़ी लकीर सज्जनों को भी पीड़ित करती है।